StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, भारत के अंदर हमेशा से एक चीज को लेकर जो कंप्लेन रहा है, दिक्कतें रही हैं, वो है आपका एजुकेशन सिस्टम। एजुकेशन सिस्टम के अंदर बहुत बड़े बदलाव नहीं किए गए। स्टार्टिंग में बस थोड़े बहुत जो आईटी है, आईएम्स हैं, उनको खोल दिया गया, लेकिन एक ज़मीनी स्तर पर जो बदलाव होना चाहिए, स्पेशली जो इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए, बच्चों को सही सुविधा मिलना चाहिए, और उसका परिणाम आज आप देख रहे हो। देश में इतनी बड़ी आबादी होने के कारण बहुत ज़्यादा यूजफुल नहीं है, क्योंकि हमारे पास स्किल डेवलपमेंट नहीं हुआ है, हमने उनको स्किल्स नहीं दिया है। और ये एक बड़ी समस्या को देखते हुए अब कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं कि एजुकेशन के ऊपर काफ़ी फोकस हो रहा है। स्पेशली दिल्ली में आपने देखा होगा आम आदमी पार्टी की जो सरकार बनी है उसके बाद सो एजुकेशन को लेकर काफ़ी चर्चा होती है, स्कूल्स का इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा हो, बेटर सुविधाएं दी जाएं, डेफिनेटली इसको लेकर चर्चा होती है। अच्छा हुआ बुरा हुआ मैं उसमें नहीं जा रहा हूं, लेकिन एटलीस्ट चर्चा हो रही है। और इसी को देखते हुए कल यहां पर जो फिफ्थ सितंबर था, प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के द्वारा एक बड़ा अनाउंसमेंट किया गया है कि देश के अंदर, देश के लगभग सभी इलाके में टोटल अभी के लिए चौदह हजार, fourteen thousand five hundred schools PM Shri योजना के तहत जो है सेटअप किया जाएगा। जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग स्कूल्स हैं उसको पीएम श्री स्कूल के अंदर लाया जाएगा। तो ये एग्जैक्टली है क्या, कौन कंट्रीब्यूट करेगा, किसके द्वारा कितना पैसा दिया जाएगा, वो सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा, यूपीएससी का बैच हमारे स्टडी आईक्यू वेबसाइट और ऐप पर आप ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर आपको अनेक फीचर्स दिए जाते हैं at a very affordable rate. You just have to use the code Ankit live हमारे वेबसाइट और ऐप पे जाकर, और वहां पर अगर आप देखोगे तो यहां पर जो फीचर्स आपको मिल रहे हैं, 900 plus hours of live teaching आपको मिलती है, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस आपके मेंस एग्जाम के लिए, प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से कई सारे फीचर्स मिलेंगे, और साथ ही साथ आपको एक मेंटर दिया जाएगा। कोई दिक्कत है, प्रॉब्लम है, आप अपने मेंटर से पूछ सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना है तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली हुआ क्या। देखिए, कल फिफ्थ सितंबर था, आप सभी की बहुत सारी शुभकामनाएं स्टडी आईक्यू की तरफ से, आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। लेकिन कल फिफ्थ सितंबर के मौके पर प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने यहाँ पर कुछ अवार्ड सेरेमनी, मतलब जो अवार्ड होता है ना टीचर्स नेशनल अवार्ड, वो दिया जाता है। तो वहीं पर अनाउंस किया गया है प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के द्वारा कि देश में सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम के तहत 14,500 स्कूल्स को पीएम श्री योजना के तहत लाया जाएगा। अब देखो, पीएम श्री का पूरा फुल फॉर्म क्या है, प्रधानमंत्री स्कूल फॉर राइजिंग इंडिया। ये आपको ध्यान में रखना है, प्रधानमंत्री स्कूल फॉर राइजिंग इंडिया। और ये सब कुछ क्यों किया जा रहा है ये भी आपको याद रखना चाहिए। 2020 में इसको लेकर काफी चर्चा हुई थी। New education, national education policy लाया गया था 2020 में, और उसी को, उसी के कंपोनेंट का एक हिस्सा है ये, क्योंकि नेशनल एजुकेशन जो पॉलिसी आई है वो अगले 10, 15, 20 साल तक चलती रहेगी। तो उसके अंदर जो जो चीज़ें सोची गई थी, की गई थी, वो यहाँ पर अब धीरे-धीरे इंप्लीमेंट हो रहा है। और यहाँ पर अगर मैं आपको बताऊं जो सबसे इंपॉर्टेंट फीचर था नेशनल एजुकेशन पॉलिसी का, वो क्या था कि जो पूरा स्कूल सिस्टम है उसको वेरियस स्टेजेस में बांटा जाएगा। बेसिकली चार स्टेज बोले गए थे। सबसे पहला है फाउंडेशनल, दूसरा है प्रिपरेटरी स्टेज, तीसरा है मिडिल और चौथा है सेकेंडरी स्टेज। जो फाउंडेशनल ईयर्स होगा किसी भी बच्चे का जो पढ़ाई करेगा वो प्री स्कूल से फिर ग्रेड वन और ग्रेड टू, तो ये जो पूरा वर्ष होगा वो फाउंडेशनल होगा। इसके अंदर ये बोला गया कि आपको कोई भी हार्ड जो कॉपी होती है, जो पुस्तकें होती हैं, उसको नहीं करना है। जो प्ले बेस्ड लर्निंग होता है, जो आपका बेस मजबूत कर सके, आपको एक थिंकिंग की एक पावर दे सके, ऐसा यहां पर इन्वॉल्वमेंट करना। दूसरा प्रिपरेटरी लेवल, जिसमें थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ क्लास इंक्लूड होंगे। यहां पर जो लाइट टेक्स्ट बुक्स होते हैं उसको इंक्लूड किया जाए। कुछ क्लासरूम के अंदर जो टीचिंग्स है उसको थोड़ा बहुत फॉर्मल बनाने की कोशिश की जाए, तो ये आपका प्रिपरेटरी स्टेज हो गया। फिर आता है आपका थर्ड स्टेज जो कि मिडिल स्टेज है। इसके अंदर जो सब्जेक्ट टीचर्स हैं उनको इंट्रोड्यूस किया जाएगा। एक सब्जेक्ट के ये टीचर होंगे, उस सब्जेक्ट के ये टीचर होंगे, तो ये इंट्रोड्यूस करना। और फाइनली जो सेकेंडरी स्टेज होगा नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ, ये मल्टी डिसिप्लिनरी होगा, मतलब कई सारे अलग-अलग सब्जेक्ट से आपको रूबरू कराया जाएगा। और यहाँ पर जैसे मान लो कोई साइंस पढ़ रहा है तो इसका मतलब नहीं है कि वो सिर्फ साइंस ही पढ़ता रहे, यहाँ पर हार्ड सेपरेशन नहीं होना चाहिए। साइंस के साथ साथ कुछ आर्ट्स के भी कंपोनेंट उसके अंदर इंक्लूड किया जाए। अगर कोई आर्ट्स पढ़ रहा है तो कुछ साइंस के कंपोनेंट इंक्लूड किया जाए। ये सारी चीजें ये स्कूल एजुकेशन के पूरे अलग-अलग स्टेजेस में पढ़ाए जाएंगे, ऐसा न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत किया गया। अब यहां पर क्वेश्चन यह है कि ये जो नया स्कूल यहां पर सेटअप किया जा रहा है PM Shri, that is Pradhan Mantri schools for rising India, ये किस प्रकार से डिफरेंट होने वाला है। देखो ये जो स्कूल होंगे ना, यहां पर बताया जा रहा है कि मॉडर्न इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जाएगा, जो लैब्स हैं वो अलग प्रकार के होंगे, स्मार्ट क्लासरूम्स होंगे, मतलब कि आपके अंदर जो टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, क्योंकि आजकल डिजिटल का जमाना है, उससे रूबरू कराने की कोशिश की जाए, लोगों को बेहतर सुविधा मिले, लाइब्रेरीज हो, स्पोर्ट्स फैसिलिटीज हो, क्योंकि जनरली जो गवर्नमेंट स्कूल्स होते हैं उसमें आपको ये चीज देखने को नहीं मिलता है। मैं बात कर रहा हूं गवर्नमेंट स्कूल्स की। जी हां, गवर्नमेंट स्कूल्स के अंदर यहां पर इस तरह की सुविधा मिले, ऐसी यहां पर कोशिश की जा रही है। और नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के फुल स्पिरिट को ध्यान में रखते हुए ये एक मॉडल स्कूल्स की तरह काम करेगा। मॉडल स्कूल का मतलब यहां पर एक प्रकार से बाकी के स्कूल्स को दिशा निर्देश दिखाएगा कि हमें इस तरीके से आगे बढ़ना है, स्कूल्स में ये फैसिलिटीज लानी है। इनफैक्ट आप देख सकते हो नरेंद्र मोदी जी का ट्वीट आया था टीचर्स डे के मौके पर, उन्होंने कहा कि हम इस तरह का अनाउंसमेंट करने जा रहे हैं, चौदह हज़ार पाँच सौ स्कूल्स को पीएम श्री के अंदर लाया जाएगा और इसके अंदर मॉडर्न, ट्रांसफॉर्मेशनल और होलिस्टिक मेथड होगा, ताकि हम जिस प्रकार से एजुकेशन देते हैं बच्चों को वो चेंज हो सके। और जो मेन एम्फेसिस होगा वो डिस्कवरी ओरिएंटेड होगा, लर्निंग सेंट्रिक में होगा, रादर देन रटाने के बजाय यहाँ पर उनके अंदर समझ बढ़ाना ये कोशिश होगी। Focus will also be on modern infrastructure, latest technology जो चीज़ें हैं वो यहाँ पर क्लासरूम्स के अंदर लाई जाएंगी। और इसीलिए उनका ये कहना था कि I am very certain कि इसका जो बेनिफिट है वो लैक्स ऑफ स्टूडेंट्स देश भर के अंदर उठा सकेंगे और जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आया था 2020 में उसके स्पिरिट को भी आगे बढ़ाने में ये काम करेगा। अब क्वेश्चन ये है कि इसका कॉस्ट कौन बेयर करेगा। मैंने आपको पहले ही बोला कि ये जो पीएम श्री स्कूल्स होंगे वो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स के अंदर आते हैं। अगर आप में से जितने लोगों को पता हो, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम क्या होता है, जिसके अंदर जो कॉस्ट है वो डिवाइड हो जाता है सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट में। मतलब यहाँ पर लगभग 60% हिस्सा जो कॉस्ट का होगा वो यूनियन गवर्नमेंट देगी और बाकी का 40% स्टेट गवर्नमेंट को देना पड़ेगा। जैसे कि मिड डे मील स्कीम हो गया, पीएम पोषण जो होता है, पीएम आवास योजना हो गया, ये सब कुछ सेंट्रली स्पॉन्सर्ड होता है, स्टेट और सेंटर दोनों इसके अंदर इन्वॉल्व होते हैं। लेकिन जो हिमालयन स्टेट्स हैं और जो यूनियन टेरिटरीज हैं, जैसे नॉर्थ ईस्टर्न में जितने स्टेट्स हो गए, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर, और जो यूनियन टेरिटरीज हैं उनको उनको जो हिस्सा है वो काफ़ी कम देना पड़ता है, 10% के आसपास, 90% हिस्सा यूनियन गवर्नमेंट देती है। तो ये यहाँ पर ध्यान रखना, ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम के तहत किया जा रहा है। फिर अब क्वेश्चन ये है कि आपने सुना होगा कि सेंट्रल गवर्नमेंट का एक और स्कूल आता है जिसको हम केंद्रीय विद्यालय कहते हैं, और इसके अलावा एक जवाहर नवोदय विद्यालय भी आते हैं। तो उनसे ये कैसे डिफरेंट होने वाला है? एक चीज याद रखिएगा कि केंद्रीय विद्यालय और जवाहर नवोदय विद्यालय ये डायरेक्टली सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर आते हैं। जो सेंटर का मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन है, जिसको पहले एमएचआरडी कहा जाता था, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट, तो अब जो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन हो गया इसके अंडर डायरेक्टली आते हैं और ये फुल्ली यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा जो है फंड किया जाता है, सेंट्रल सेक्टर स्कीम के तहत आता है। सेंट्रल सेक्टर में 100% पैसा यूनियन गवर्नमेंट देती है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि जो पीएम श्री ये जो योजना लाई जा रही है जिसके तहत 14,500 स्कूल्स को ट्रांसफॉर्म किया जाएगा, वो कोई भी स्कूल हो सकता है, या तो वो डायरेक्टली सेंट्रल गवर्नमेंट का स्कूल, स्टेट गवर्नमेंट का स्कूल, या फिर यूनियन टेरिटरी गवर्नमेंट का स्कूल, या फिर जो लोकल बॉडीज होती हैं, म्युनिसिपल स्कूल्स होते हैं, उनके भी स्कूल्स को भी यहाँ पर कन्वर्ट किया जा सकता है। डिपेंड करता है कौन से स्कूल देखे जाएंगे। वैसे मैं आपको बता दूं, ये जो केंद्रीय विद्यालय होते हैं वो बेसिकली ज़्यादातर जो सेंट्रल गवर्नमेंट के जो एम्प्लॉयज़ होते हैं, यूनियन गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ होते हैं, उनके जो बच्चे हैं वो अलग अलग जगह जगह जहां पर पोस्टिंग होती है वो अपनी पढ़ाई को बिना ब्रेक किए पढ़ सकें, इसलिए किया जाता है केंद्रीय विद्यालय। उसके अलावा जो जवाहर नवोदय विद्यालय हैं ये ज़्यादातर रूरल पार्ट्स पर फोकस करते हैं बेटर क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करने के लिए। तो खैर जो भी कुछ है यहाँ पर, चाहे केंद्रीय विद्यालय हों, जवाहर नवोदय विद्यालय हों, स्टेट गवर्नमेंट के स्कूल्स हैं या फिर म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के, उन सभी को पीएम श्री स्कूल्स में कन्वर्ट किया जा सकता है। क्वेश्चन यह है कि कौन से स्कूल्स को कन्वर्ट किया जाएगा, कौन से राज्य में कितने किए जाएंगे, देखो इसका लिस्ट अभी नहीं निकाला गया है। वैसे मैं आपको ये बता दूं कि ये जो स्कूल्स होंगे ऐसा नहीं है कि वो कोई आइसोलेशन में काम कर रहे हैं, ये, ये मेंटरशिप भी प्रोवाइड करेंगे। मेंटरशिप कहने का मतलब है कि मान लो अगर, अगर एक पर्टिकुलर जगह पर टाउन में कहीं पर 10 स्कूल हैं और उसमें से एक स्कूल को यहाँ पर पीएम श्री के तहत कन्वर्ट कर दिया गया, बेटर बना दिया गया, तो वो बाकी के आसपास के जो स्कूल्स हैं ना उसके लिए इंस्पिरेशन का काम करेंगे, उनको मेंटरशिप देंगे कि किस तरह से वो भी वहाँ पर बेटर पढ़ाई करवा सकते हैं। इसके अंदर इन, वैसे इन स्कूलों के अंदर और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं, जैसे water conservation, water recycling, energy efficient infrastructure बनाया जाएगा और जो ऑर्गेनिक लाइफस्टाइल होती है ना उससे स्टूडेंट्स को डायरेक्टली जोड़ने की कोशिश की जाएगी। तो खैर जो भी है, बहुत बड़ा एक बदलाव होने जा रहा है। क्या ये एक बेटर पॉजिटिव समाज की तरफ जाएगा, एजुकेशन में बड़ा बदलाव होगा, वो देखने वाली बात होगी। लेकिन जैसे ही ये खबर सामने आई, जो दिल्ली के चीफ मिनिस्टर हैं अरविंद केजरीवाल जी, उन्होंने यहां पर यह कहा कि सेंट्रल गवर्नमेंट को देश के सभी स्कूलों को मॉडर्नाइज कर देना चाहिए रादर देन जस्ट 14,500। उन्होंने यहां पर ट्वीट भी किया, उन्होंने ये कहा कि 1947 से ही हमारा फोकस स्कूल्स पर होना चाहिए था, लेकिन ऑलरेडी 75 साल पूरे हो गए हैं, तो rather than doing these things in instalment यहां पर सरकार को पूरे स्कूल, दुनिया देश के जितने भी स्कूल्स हैं सभी को इसके अंदर लाना चाहिए और 5 साल के अंदर इसको ट्रांसफॉर्म करने का टारगेट रखना चाहिए। देखा जाएगा क्या होता है क्या नहीं, बट आई होप कि ये वीडियो के माध्यम से आपको समझ में आ गया होगा पीएम श्री स्कूल एग्जैक्टली है क्या। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्योंकि हम एजुकेशन की बात कर रहे हैं और ब्रिटिश की गवर्नमेंट, जब ब्रिटिश का शासन था तो क्या बता सकते हो पहली बार ब्रिटेन की गवर्नमेंट ने 1 लाख रुपए भारतीय शिक्षा को देने के लिए ग्रांट दिया था, पहली बार दिया था। तो क्या बता सकते हो कौन से एक्ट के तहत किया गया था ये? इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया यूपीएससी की तैयारी अब आप कर सकते हैं by using the code Ankit live, क्योंकि इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलता है हमारे वेबसाइट और ऐप पर। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।